दोस्तों welcome to power racer, मैं हूं आपका दोस्त हर्षित और अभी आप मेरे पीछे देख रहे हैं Hyundai की Grand i ten जो कि है दो हज़ार सत्रह वेरिएंट। ये इसका मैग्ना वेरिएंट है। अभी ये टोटल चल चुकी है तेरह हज़ार किलोमीटर और अभी मैं इसको लेकर आया हूँ cars24 में। ये मेरे फ्रेंड की कार है और आज हम देखेंगे इसकी कितनी प्राइस आती है। मतलब ये गाड़ी तेरह हज़ार किलोमीटर चली है तो आज हमें ये भी पता चल जाएगा कि cars24 की कैसी पूरी प्रोसेस होती है, कितनी आपको प्राइस देती है। जैसे cars24 का मार्केट में काफ़ी अच्छा नाम है, काफ़ी बढ़िया आपको प्राइस देती है। सिंगल विजिट में आपकी गाड़ी काफ़ी ईजिली सेल सोल्ड आउट हो जाती है, इंस्टेंट आपको पेमेंट मिल जाती है, free R C transfer मिलता है। बाकी गाड़ी की ओर अगर हम आए तो ये Grand i ten है दो हज़ार सत्रह वेरिएंट, बिल्कुल फ्रेश कंडीशन में, जिससे आपको काफ़ी अच्छा आइडिया मिल जाएगा कि अगर आप अपनी हाल फिलहाल की गाड़ी भी बेचना चाहते हैं तो आपको कितनी उसकी प्राइस मिलेगी, या अगर आप अपनी गाड़ी को अपग्रेड करना चाहते हैं तो ये भी आपके लिए काफ़ी अच्छा ऑप्शन है। अगर आपको देखेंगे तो पूरी सॉलिड कंडीशन में है। ये मेरे फ्रेंड की कार है। बाकी आपको दिखाऊं तो अगर आप ओडोमीटर में देख पा रहे होंगे तो तेरह हज़ार किलोमीटर चली है गाड़ी केवल, देख सकते हैं थर्टीन थाउजेंड किलोमीटर काफ़ी कम है, देखिए देख पा रहे होंगे आप। बाकी इंटीरियर इसके टॉप क्लास के है अभी। गाड़ी अगर आप पीछे से भी देखेंगे तो बिल्कुल फ्रेश है। एक बार आप इसके पीछे से कंडीशन भी देख लीजिए, बिल्कुल फ्रेश कंडीशन है इसकी। तेरह हज़ार किलोमीटर चली है गाड़ी। एक हल्का सा माइनर सा यहाँ पे थोड़ा सा दबी है, उससे कोई इशू नहीं आता है। बाकी टेल लाइट्स देखिए बिल्कुल फ्रेश है गाड़ी। टायर की कंडीशन देखेंगे। अब ये सारी चीज़ें आपको बताई जाती है cars24 के वैल्यूएटर की तरफ से, जो कि ऑफिशियल बंदा होता है। काफ़ी सारी चीज़ें आपको वो चेक करके बता देंगे। तो दोस्तों चलते हैं शोरूम के अंदर, देखते हैं कैसा एक्सपीरियंस है, कितने में बिकती है हमारी i ten दो हज़ार सत्रह वेरिएंट। आइए मेरे साथ वीडियो के एंड तक जरूर देखिएगा। ये कार बेचनी है इसी केस में आपके पास में एक बार नहीं आया, दो बार आई हुई है।
हाँ, आइए sir. Hello sir, how are you? I am
Thank you.
हाँ जी, कौन सी कार है सर?
मेरे फ्रेंड की है Grand i ten दो हज़ार सत्रह वेरिएंट, अपॉइंटमेंट किया आरसी चाहिए,
ठीक है, अपॉइंटमेंट है सर आपकी? आज की है सर? वो तो
उसको गाड़ी बेचनी है, बिल्कुल अर्जेंट है, उसको गाड़ी बेचनी है। वो upgrade करना चाहता है क्रेटा में।
okay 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 sir.
आपको बता रहा हूँ
Sir appointment है ना आपकी?
अपॉइंटमेंट है, फ़ोन नंबर चाहिए होगा दोबारा से, ठीक है, सेवन ज़ीरो सेवन एट
या या मोबाइल नंबर बता दीजिए। मैं अपने आर ए से मिलवा देती हूँ आपको, वो आपको ब्रीफली प्रोसेस बता देंगे सर।
जी ठीक है मैम, ठीक।
ठीक है सर।
Hi sir, welcome to cars twenty four. Please
So
friend की My name is Vipul sir.
thank you sir ji. Myself Harshit, मेरे फ्रेंड की गाड़ी है Grand i ten दो हज़ार सत्रह वेरिएंट है।
Okay जी जी,
बाकी उसको सेल आउट करना है उसको।
नो प्रॉब्लम सर। एक बार मैं आपको प्रोसेस ब्रीफ कर देता हूँ।
जी सर।
जो हमारा टोटल प्रोसेस रहता है, टोटल वन आवर का हमारा प्रोसेस रहता है।
ठीक है सर।
इसको हम दो पार्ट्स में डिवाइड करते हैं। पहला कि थर्टी मिनट्स में आपके कार का एक डिटेल्ड इंस्पेक्शन होगा, जिसमें हम कार की एक टेस्ट ड्राइव लेते हैं, इंजन, ट्रांसमिशन, एक्सटीरियर, इंटीरियर, ये सारी चीज़ें चेक करी जाती हैं।
जी
और नेक्स्ट थर्टी मिनट्स में जो आपकी कार की इंस्पेक्शन रिपोर्ट होगी वो हमारे ऑनलाइन ऑक्शन पोर्टल पे जाती है,
जी सर, ठीक है
जहाँ पे कार के ऊपर ऑक्शन होता है।
जी,
उसमें जो हमें हाईएस्ट बिड रिसीव होती है वो एज अ प्राइस हम कोट करते हैं आपकी कार का।
Okay sir.
अगर उस पर आप एग्री करते हैं तो आपकी कार हम परचेज कर सकते हैं।
तो पूरा ओवरऑल प्रोसेस एक ही घंटे का है।
ये वन आवर का प्रोसेस होता है।
बाकी मुझे जैसे पेमेंट चाहिए होगा तो कितने देर में मिल जाएगा?
सर मैं बता देता हूँ, अगर इस प्राइस पर आप एग्री करते हैं तो हमारे दो मोड रहते हैं। पहला होता है इंस्टेंट मोड, जिसमें कि company one one eight zero including G S T आपका चार्जेस डिडक्ट होते हैं और डिलीवरी के हाफ एन आवर के अंदर पेमेंट आपके अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दी जाती है।
हम्म ट्रांसफर हो जाता।
सेकंड मोड रहता है सर डेफर्ड, जिसमें आप हमें कार की डिलीवरी देंगे और उसके अड़तालीस से बहत्तर आवर्स के अंदर पेमेंट आपके अकाउंट में ट्रांसफ़र होगा।
हम्म उसमें ये वाली प्राइस जो आपका एडिशनल चार्जेस है वो नहीं कटेगी, नहीं होगा।
ये ये डिडक्ट नहीं होगा।
ठीक है।
इसके अलावा cars24 का सर्विस चार्ज रहता है, वो तो उसी केस में एप्लीकेबल है अगर हमारी डील डन होती है और आप कार सेल करते हैं तो।
हम्म
इस तरीके से है।
हम्म ठीक है।
अगर कार की वैल्यू जिस भी ब्रैकेट में आती है
अगर आप देखेंगे सर, आप देख सकते हैं ये पूरी प्राइस है इनकी। बाकी सर एक चीज़ और बताइए, cars24 की यू एस पी क्या है अगर आप कंपटीशन से बात करें?
जी, तो वो सारी चीज़ें मैं आपको डिफाइन करता हूँ।
हम्म
फर्स्ट ऑफ ऑल हम इंस्पेक्शन स्टार्ट करवा देते हैं अभी कार का।
जी।
उसके बाद मैं आपके साथ कार की इंस्पेक्शन रिपोर्ट, जो हमारी cars24 की यू एस पीज़ हैं, किस तरीके से cars24 work कर रहा है इस टाइम पे, किस लेवल पर है, वो सारी चीज़ें मैं फिर आपको ब्रीफ करता हूँ।
तो अब हम इसका इंस्पेक्शन करेंगे। जो सर, जैसे मैंने भी काफ़ी पहले रिसर्च की थी cars24 के ऊपर कि कैसे पूरी प्रोसेस है, तो वही सब मुझे देखने को मिल रहा है अभी।
जी बिल्कुल
अभी सर आ गए हैं।
सर, ये हमारे कार एक्सपर्ट हैं मिस्टर गुरदीप, आप इनको ज्वाइन कर सकते हैं।
ओके सर, ठीक है।
Hello sir.
आ, सारा प्रोसेस आपके सामने, पूरी कार आपके सामने इंस्पेक्ट करें।
जितनी मेरी गाड़ी की टेस्टिंग है सर, सब यही करेंगे।
जी।
यस सर, आइए सर, आपकी गाड़ी चेक करो प्लीज।
चलते चलते हैं, ठीक है। तो हमारे साथ है cars24 के ऑफिशियल वैल्यूएटर जी गुरदीप जी, इनका नाम है गुरदीप सिंह जी। तो सर प्लीज़ हमारी ऑडियंस के सामने आइए और बताइए कि कैसे पूरी प्रोसेस होने वाली है।
हेलो
बताइए सर।
सर, ये ग्रैंड i ten car है।
जी सर, हमारी पूरी हम्म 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 exterior, yes sir,
हम इस गाड़ी की इंस्पेक्शन कर रहे हैं। इसमें interior, exterior, outlook, driving के रिगार्डिंग साथ साथ हम इसमें प्रोसेस कवर की जाएगी।
पूरी प्रोसेस कवर की जाएगी इसमें। जी।
ट्रांसमिशन, इंजन और suspension, brake, A C, heater, auto auto heater and all interior जितने भी फीचर्स हैं वो ऑलरेडी चेक किए जाएंगे और इसमें जो कुछ भी हमको मिलता है वो हम ऑलरेडी रिपोर्ट में मेंशन करते हैं।
हम्म हम्म hmm जी जी हम्म हम्म
इस भी आप पूरी रिपोर्ट्स बनाते हैं, कार की कार की डिटेल्स जिसके अंदर ऑलरेडी मेंशन होती हैं और उसके उस भी आप पे पूरा प्राइस डिपेंड करता है।
ठीक है सर, ठीक है। हम्म हम्म ठीक है। तो आपने सुना ना, तो बिल्कुल ऑफिशियली और जेन्युइनली हर एक फैक्टर देखा जाएगा आपकी गाड़ी का। अगर आपने अपनी गाड़ी को अच्छे से मेंटेन करा है तो आपको अच्छी प्राइस मिलेगी, अगर नहीं करा है तो उसके हिसाब से प्राइस आपको मिलेगी, तब भी आपको मार्केट से तो अच्छी प्राइस मिलने वाली है।
बिल्कुल मिलेगी, राइट
तो सर आप अपनी प्रोसेस स्टार्ट कीजिए।
सर। और, और टेस्ट ड्राइव तो हम ऑलरेडी लेके आ चुके हैं।
टेस्ट ड्राइव हमारी इसकी हो गई, मैंने फ्रेंड की गाड़ी थी, मैंने आपको बताया, वो अपनी गाड़ी देख के चाह चुका है। बाकी सर अपना और जो स्टैटिक पूरी टेस्टिंग है वो करने वाले हैं सर, बताइए सर।
प्लीज़ सर आइए सर।
तो सर हम आप इंटीरियर से देखेंगे, पहले स्टार्ट करेंगे जी।
सर जैसे कि आप देख रहे हैं गाड़ी तेरह हज़ार चली है।
यस सर, देखिए तेरह हज़ार चली गाड़ी जी।
तेरह हज़ार चलने के साथ साथ इसके अंदर जो भी फीचर्स हैं, ए सी फीचर्स, multitasking,
आपको गाड़ी कैसी condition में लग रही है? मतलब मेरे फ्रेंड ने कहा था कि तेरह हज़ार चलिए, देखते हैं cars24 कितनी इसकी वैल्यू देता है, कैसा रहेगा।
सर वेरी गुड कंडीशन है, कोई स्क्रैचेस नहीं है, बिल्कुल नीट एंड क्लीन है कार।
हम्म
सारे फीचर्स इसके अंदर वर्किंग है, all power windows and roof all clean and seat new, बिल्कुल ब्रांड न्यू है। और मैंने इसकी अभी टेस्ट ड्राइव लिया, बिल्कुल स्मूथली स्मूथली टेस्ट ड्राइव हुई है इसकी और मुझे तो बहुत अच्छी लगी गाड़ी।
कैसा लगा आपको? हम्म
बाकी अब देखते हैं मार्केट के हिसाब से क्या बेस्ट ऑफ बेस्ट प्राइस आता
क्या वैल्यू आती है सर? जी सर, जी सर। बाकी मेरे फ्रेंड ने इसमें एक म्यूजिक सिस्टम ऐड करवाया हुआ है, वो कैसा लगा आपको?
है। सर।
उसकी प्राइस में बढ़ेगा, उसको कुछ फ़ायदा होगा फ्रेंड को?
बिल्कुल बिल्कुल सर, श्योर, बहुत हाँ, उससे बिल्कुल बेनिफिट मिलेगा।
श्योर फ़ायदा होगा ना। हम्म
टच स्टीरियो से एक नॉर्मल स्टीरियो होता है, डिफरेंसेस होता है, तो हर हर क्लाइंट अपने हिसाब से स्टीरियो फिट करवाते हैं, म्यूजिक सिस्टम लगवाते हैं, एज एम्पलीफायर, इंटीरियर जो भी है ऐड करवाते हैं, तो उनके हिसाब से उसके हाँ उससे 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 हिसाब से प्राइस ऐड ऐड होके मिलता है सर।
हम्म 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 तो उसकी प्राइस बढ़ के मिलेगी। जी सर, ठीक है सर। तो हम्म तो सर अगली प्रोसेस क्या होगी इसकी अब?
अगली सर हम इसके अंदर इंटीरियर ऑलरेडी चेक कर चुके हैं, जैसे कि हमने देख लिया सारा को ओके है।
हम्म हम्म ठीक है सर।
ये सर इसका इंजन चेक करते हैं।
मतलब मतलब हुंडई के गाड़ी तो गाड़ी तो काफ़ी ज़्यादा साइलेंट इंजन होता है उसके पहले से ही देख रहे हैं, देखिए।
ओके सर, हमने इस गाड़ी का बोनट खोला है। बोनट खोल के हम फिजिकली चेक करने वाले हैं कि गाड़ी में कोई एक्सीडेंटल या किस तरह का कोई लीकेज, इंजन की परफॉर्मेंस किस तरह की है, वो फिजिकली हम चेक करेंगे और अपने जो एप्लीकेशन है उसके अंदर हम फिल करने वाले हैं।
हम्म जी सर। हम्म हम्म जी,
जैसे कि आप देख रहे हैं कि अभी तो बहुत अंधेरा हो चुका है तो मुझे लाइट चलानी पड़ रही है, वरना हम दिन के समय ईजीली चेक कर लेते हैं।
काफ़ी इजीली आप देख पा रहे हैं। ठीक है सर।
तो अभी हमने इसमें लाइट जला के चेक कर लिया है, इसमें किसी तरह की कोई लीकेज नहीं है और यहाँ पर कोई किस तरह का डैमेज डैमेज हमें दिख नहीं रहा।
जी सर।
बिल्कुल नीट एंड क्लीन कार है, अंदर से भी और इंजन साइड से भी। और बैटरी भी जैसे देख रहे हैं आप इसकी नहीं है। और सबसे पहले फिर हम इंजन इंजन की परफॉर्मेंस चेक करते हैं। डिपस्टिक निकाल के डिपस्टिक निकाल के हम देखते हैं फिजिकली इसके अंदर ऑयल कैसा है, डर्टी है और लेवल पूरा है कि नहीं है।
अभी सर्विस इसकी पेंडिंग है।
सर इसको डिपस्टिक हॉल बोलते हैं। डिपस्टिक हॉल के अंदर जब आप एक्सेलरेशन देंगे, इसके अंदर से जब ऑयल स्पिल करना शुरू कर दे तो इशू है, कुछ इंजन के अंदर प्रॉब्लम है, मेजर इशू है। तो अभी बिल्कुल क्लीन है, कोई ऑयल स्पिल नहीं कर रहा, कोई स्मोक नहीं आ रहा, सो इसलिए ये इंजन फाइन है, फाइन कंडीशन में है।
क्लीन है कोई जी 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 सर जी।
तो और जैसे कि आप देख ही चुके हैं कि गाड़ी अभी चली कुछ नहीं है, तो गाड़ी तेरह
तेरह हज़ार वो तो उसका प्लान है कि अर्जेंटली सेल करता हूँ। मैंने कहा cars twenty four को टेस्ट करते हैं, कैसा पूरा रिस्पॉन्स आता है।
right right sir, right right sir. तो हमने फिजिकली देख लिया है। और दूसरी हम देखते हैं बॉडी स्ट्रक्चर।
हम्म हम्म
बॉडी स्ट्रक्चर में सर हम देखते हैं जो जो आप ये सीलेंट देख रहे हैं, सीलेंट रबड़ की सीलेंट देख रहे हैं, ये मैन्युफैक्चरिंग प्लांट से ऑलरेडी वन टाइम रेडी हो गया।
स्पॉट
स्पॉट वेल्डिंग उसको बोलते हैं। स्पॉट वेल्डिंग होने के बाद ये ये बिडिंग्स होती हैं जो इसकी, वो ऑलरेडी वन टाइम होके आती है। और अगर ये बिडिंग्स नहीं होती हैं तो इस केस में हम इसे रिप्लेस कंसिडर करते हैं। तो जैसे कि आप देख रहे हैं इसमें है ऑलरेडी, तो ये अभी फ्रेश ऑलरेडी मैन्युफैक्चरिंग प्लांट से है
सर अगर मेरे फ्रेंड ने बाई चांस कभी कोई और फ्रेंड है, मतलब उसने पूरा बम्पर ही पूरा चेंज कर लिया, अगर बॉनेट ही चेंज कर लिया, फिर आप पता लगा लेंगे?
सर। बिल्कुल सर, उसमें उस कंडीशन में सर ये होगा जो न्यू न्यू पार्ट होगा सर, उसमें ये बिडिंग आपको अवेलेबल नहीं मिलेगी, नहीं मिलती है सर, निन्यानवे परसेंट नहीं मिलती है।
हम्म तो नहीं मिलती है,
अगर मिलेगी तो सर ये फिनिशिंग नहीं मिलेगी आपको, वो रो पार्ट वो सिर्फ ऑलरेडी वन टाइम होता है।
वो रॉ पार्ट होता है। ठीक है, Okay sir.
Okay, जैसे कि हमने देख लिया है।
तो हमारा इंजन का पार्ट सर सेटिस्फाई हो गए, बाकी ड्राइविंग से भी सर सेटिस्फाई थे। अब सर देखेंगे इसकी टायर्स को और पेंट को।
यस सर, ठीक है सर। इसकी हम
बाकी सर ने मुझे ऑफ कैमरा इसका पूरा ब्रीफ दिया हुआ है, तब आप कह रहे हो मुझे कैसे पता है, लेकिन सर ने मुझे पूरा बताया हुआ, तभी मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ। बाकी सर आप देखिए।
ओके ओके सर, जैसे कि सर आप देख रहे हैं कि मेरे पास अभी डेप्थ गेज है जिससे हम टायर की डीपली डेप्थ नाप सकते हैं।
हम्म नाप सकते हैं
हाँ जी सर। सर ये मैंने टायर के ऊपर रखा ये टायर की जो डेप्थ है उसके अंदर डीप किया, जैसे आप देख सकते हैं three point seven M M दिखा रहा है।
जी। जी सर। हम्म
ऑलरेडी जो न्यू टायर होता है सर उसमें सेवन पॉइंट कुछ होता है, और डिपेंड होता है गाड़ी टू गाड़ी, कार टू कार कार।
हम्म जी सर।
जैसे कि आप देख रहे हैं एस यू वी कोई बड़ी गाड़ी देखेंगे तो उसमें ज़्यादा होता है सर, एट पॉइंट कुछ होता है। ठीक है सर।
तो जितना एक टायर में वो सब में रहेगा, आप सब में चेक करेंगे?
सर सर जो फ्रंट के टायर्स होते हैं सर उनमें इक्वली होना चाहिए। अगर कम कम ज़्यादा होता है टायर टायर की जो डेप्थ है वो कम ज़्यादा होती है तो it means कि सस्पेंशन वगैरह में कोई इशू रहता है सर, या टायर की एयर के कारण होता है।
हम्म
अगर एयर कम भी होगी तब भी वो टायर इन्फ्लेशन होगा। हाँ यस सर, ब्रेकिंग में भी इशू हो सकता है जो सर सडनली पैनिक
ठीक है, और ब्रेकिंग में भी इशू हो सकता है। ठीक हाँ सर।
सर जो पैनिक ब्रेकिंग करते हैं कस्टमर्स तो उसके कारण भी ब्रेकिंग ज़्यादा होती है और रबर पार्ट वेयर ज़्यादा होता है, वेयर होता है सर।
दोस्तों आप सर इसका चेक करेंगे पूरा पेंट, और इसकी रूफ जो है वो रिपेंट की गई है दोस्त के द्वारा। तो सर को देखते हैं पता चलता नहीं चलता है इसमें। तो सर स्टार्ट करिए, क्या है आपकी प्रोसेस?
सर सर हमारे पास एक पेंट कोटिंग मीटर है सर, जिससे हम पेंट की थिकनेस चेक करते हैं। कुछ जैसे कि मैन्युफैक्चरिंग पेंट्स होते हैं, पेंट्स के बाद अगर अगर कस्टमर बाहर से एक बार दोबारा कोई डेंटिंग पेंटिंग करवाता है तो वो हमें रियलाइज़ हो जाता है और पता भी लग जाता है इस मीटर के द्वारा।
हम्म पता चल जाता है। ओके ठीक है, ठीक ठीक।
प्लीज़ आप देख सकते हैं, जैसे कि ये पेंट पीस देख सकते हैं आप, जो कि six point sixty three point four दिखा रहा है माइक्रॉन्स माइक्रॉन्स में, और माइक्रॉन्स में दिखा रहा है।
torch. हम्म
और वैसे हम एक एक करके पार्ट्स चेक करते जाते हैं। जैसे आपको दिख रहा है ये बोनट हम चेक करेंगे, यहाँ तक ठीक है, यहाँ तक ठीक है, यहाँ हंड्रेड से हंड्रेड हंड्रेड अपॉन प्लस कुछ हो गया है।
हम्म
तो जैसे कि आप देख रहे हैं माइक्रॉन्स बढ़ते जाते हैं, उस कंडीशन में हमें ये पता लगता है कि पेंट्स की लेयर बढ़ती जा रही है सर।
हम्म जी, मतलब रिपेंट हुआ है, सुन लीजिए।
पेंट्स की लेयर बढ़ती जा रही है, इसका मतलब रीपेंट हो रखा है ऑलरेडी। जैसे कि हम देख रहे हैं, आप रूफ आपको दिखाते हैं रूफ में सर,
रूफ में पीछे की रूफ की हुई है, पहले बता रहा हूँ, स्पॉइलर अलर्ट।
सर ये देखिए, हाँ ये देखिए माइक्रॉन्स में वन फोर्टी नाइन दिखा रहा है सर, तो इसका मतलब ये रूफ पेंट है सर।
Yes sir
ठीक है सर, देखिए सर और पीछे चलते हैं, और पीछे चलते हैं, two point sixty four sir, और पीछे चलते हैं।
जी ठीक है, रूफ पेंट है।
ठीक है सर, जैसे देख रहे हैं आप और भी पार्ट्स हैं।
यस सर,
ये इसका फेंडर देखेंगे हम, five hundred thirty, it means कि बहुत ज़्यादा पेंट है सर, दो बारी पेंट हो रखा है, इसमें कोटिंग बहुत ज़्यादा कर रखी है।
बहुत ज़्यादा पेंट, दो बार पेंट।
जैसे आप देख रहे हैं ये डोर ठीक है sir, six sixty nine point, ये भी डोर ठीक है सर, ये भी डोर ठीक है सर,
पाँच छः पड़े हैं खुले, कार्ड सेट नहीं हो रहे हमारे।
ठीक है सर।
हाँ सर ठीक है। बाकी सब प्लास्टिक पार्ट में भी ये बताया था आपकी मशीन, ये मेटेलिक पार्ट।
सर नहीं सर, ये ऑलरेडी ये सर ऑलरेडी मेटल मेटल को ही डिटेक्ट करता है सर।
ठीक है ठीक है,
बेसिकली इसके नीचे जो सेंसर लगा हुआ है सर, वो मेटल के मेटल से uh, जो सेंसर्स है सर, उसकी उसकी जो डिस्टेंस है उसको माइक्रॉन्स में बताता है सर।
पता लगा होता है। जी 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 जी। तो सर देखिए पेंट का पार्ट भी हमने आपको दिखा दिया कैसे होता है। और सर अब अगला पार्ट क्या है इसका, आपने पूरी इसकी जो रिपोर्ट है ना जो होती है वो सब बन चुकी है।
सर अब इस इंस्पेक्शन सर कंप्लीट हो चुकी है, अब मैंने इंस्पेक्शन सबमिट कर दी है, बाकी की डिटेल्स आपको ऊपर स्टोर पे पता लग जाएगी।
हम्म आर एम चले फिर सर, चलते हैं।
श्योर सर,
तो दोस्तों हमारी गाड़ी की सर ने पूरी टेस्टिंग कर ली है, चला के भी देख ली है, पेंट क्वालिटी देख ली है, रूफ में थोड़ा सा रीपेंट था वो कुछ भी देख लिया है और सेटिस्फाई है सर। अब देखते हैं प्राइस कितनी आती है, कितना कोट करता है cars24. चलते हैं शोरूम में दोबारा से अंदर।
श्योर सर, आइए।
आइए सर।
जैसा कि आप देख सकते हैं ये आपके कार की रिपोर्ट है, पूरी डिटेल्ड रिपोर्ट इस तरीके से हमारे ऑनलाइन ऑक्शन पोर्टल पे जाती है, जिसमें कि आपकी जो कार की बेसिक डिटेल्स रहती हैं कि किस ईयर का मैन्युफैक्चरिंग है, कितनी ड्रिवन है, क्या इंश्योरेंस टाइप है।
जी सर। जी सर।
आप जैसा कि देख पा रहे हैं इस फोटो में कि कार का जो नंबर, आपका रजिस्ट्रेशन नंबर है वो हमने आपकी पर्सनल इन्फॉर्मेशन की वजह से हाइड कर दिया है।
वो हाइड कर दिया, हाइड। जी जी सर जी।
तो जो भी हमारे चैनल पार्टनर्स हैं वो इस कार को आइडेंटिफाई नहीं कर सकते हैं कार नंबर के बेसिस के ऊपर। बाकी जैसा कि गुरदीप जी ने भी आपको नीचे गाइड किया होगा कि कार के जैसे हमने एक्सटीरियर चेक किया तो उसमें क्या चीज़ रिपेंट थी, कहाँ पे स्क्रैच डेंट है, क्या रिपेयर है, क्या जी, क्योंकि सब बिल्कुल जो हमारी इंस्पेक्शन रिपोर्ट होती है वो I S O certified होती है एंड आप इसको कहीं पे भी दिखा सकते हैं, ये कहीं पर भी वैलिड रहेगी।
हम्म हम्म उनने पकड़ लिया, मतलब मैंने उन्हें बताया नहीं था फिर भी उनको पता चल गया, तो मतलब प्रोफेशनल वर्क हो रहा है पूरा। ओके जी।
और इसके अलावा जो भी हमारे पेंट चेकिंग टेक्निक्स हैं, जो टायर को चेक करने की टेक्निक्स हैं, वो हमारे इंस्ट्रूमेंट्स हैं वो भी I S O certified रहते हैं, जिनसे हम वो सारी चीज़ें चेक करते हैं।
ओके सर, चेक करते हैं। तो सब देख लिया आपने कैसे चल रहा है। बाकी सर अब मुझे तो इंतज़ार है प्राइस का, क्योंकि मेरे लिए वही मैटर करता है।
जी
उसको क्रेटा में अपग्रेड करना है, मैं आपको <laughs> स्टार्टिंग से बता रहा हूँ।
बिल्कुल सर। तो अभी फ़िलहाल सर ऑप्शन चल रहा है, उससे पहले मैं आपको कुछ cars twenty four के बैकग्राउंड और यू एस पीज़ के मैं बारे में बताना चाहूँगा।
वही वही मेन, जी जी जी, वो थोड़ी हमारे ऑडियंस भी जान लेगी।
श्योर सर।
जी
इस जब सर cars twenty four जो स्टार्टअप हुआ था वो अगस्त दो हज़ार पंद्रह में हुआ था। जो हमारे को फाउंडर्स हैं मिस्टर मेहुल अग्रवाल, मिस्टर विक्रम चोपड़ा, इन दोनों का ये एक माइंड सेट था कि हमें एक ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री यूज़ कार की जो हमारी आज के टाइम में अनऑर्गेनाइज है उसको ऑर्गेनाइज करना, और जो एक कस्टमर को कार बेचने के बाद सेफ्टी और सिक्योरिटी नहीं मिल पाती है, सबसे पहले की ज़रूरत वो उनको मिल पाए।
ओके वो मिल जाए जी।
तो जब हमने स्टार्ट किया था, पहले स्टोर से हमने स्टार्ट किया था जो कि हमारा गोल्फ एक्स पे था। करंटली जो कंपनी वर्किंग है अट्ठाईस सिटीज़ में वर्किंग है एंड आज ही हमने अपना दो सौ एक स्टोर का ओपनिंग करी है।
ओके ओपनिंग करी हुई है, तो congratulation cars twenty four <laughs> कह सकते हैं।
Thank you sir, thank you. बाकी जो एक यू एस पीज़ रहती हैं, आपको क्या सहूलियत मिलेगी, क्या आपको बेनिफिट्स हैं कार बेचने के, जो हमारी यू एस पीज़ रहती हैं, सबसे पहले जो एक आम आदमी के लिए आज के टाइम में बहुत हैसल का काम है R C transfer, जो कि इतनी इजीली अगर हम किसी इंडिविजुअल को कार बेचते नहीं हो पाता, अगर हम उसमें खुद भी इन्वॉल्व रहते हैं तो ये कम से कम एक दिन का प्रोसेस रहता ही है मिनिमम, और उसमें भी अगर हमारे सारे डॉक्यूमेंट्स कंप्लीट हो।
R C transfer रहता ही है। तो इसमें कितना टाइम लगेगा कि मुझसे मेरे फ्रेंड की आरसी किसी और के नाम पे हो जाए?
सर जो cars twenty four commit करता है वो आपको one twenty to one eighty days commit करता है कि one twenty to one eighty days में आपकी आरसी ट्रांसफ़र हो जाएगी।
वन एटी डेज commit. और इस पीरियड में बाई चांस कोई इशू आता तो वो cars twenty four लाइबल होगा उसके लिए?
जी बिल्कुल सर, इसके लिए cars twenty four आपको रिटर्न में first of all delivery receipt देगा, जिसमें कार नंबर, ओनर का नाम, डेट, टाइम और किलोमीटर्स मेंशन होंगे कि इस टाइम पे आपकी कार की डिलीवरी cars twenty four ने ले ली है और जब तक कार की आरसी ट्रांसफ़र नहीं हो जाएगी सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी cars twenty four की रहेंगी।
लाइबल। हम्म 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 जी ठीक है सर।
इसके अलावा जो एक मेन यू एस पी है सर cars twenty four की, जो आज के टाइम में मार्केट में आपको रिटर्न में कोई नहीं देगा, वो है sir customer protection policy.
ठीक, ये क्या है,
Basically ये है क्या चीज़? ये टेन लाख का सर लीगल कवरेज है cars twenty four की साइड से।
इसमें क्या कवर किया जाता है?
मैं बता देता हूँ सर, जैसा कि अभी आपने मेरे से पूछा कि कार आपने मेरे को हैंड ओवर कर दी, अब कार के साथ कुछ भी मिस हैपनिंग हो सकती है एक सौ बीस से एक सौ अस्सी दिन के अंदर।
कुछ हो जाता है।
हमारे ड्राइवर यहाँ से कार को हमारे स्टॉक यार्ड ही लेकर जा रहे हैं, उनसे एक्सीडेंट हो जाए या उनसे कोई एक्सीडेंट कर दे या कोई चालान कट जाए, तो उसके लिए आप तो लायबल है नहीं, क्योंकि आपने cars twenty four को कार सेल कर दी है, ना ही आप कहीं आने जाने के लिए बाध्य हैं।
दे दी जी सर जी। हम्म
तो वही वही पे cars twenty four picture में आता है। अगर ऐसा कुछ भी होता है तो दस लाख तक का रिटर्न कवरेज है आपके पास, जिसमें आपको कहीं आने जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी।
हम्म
जो भी उसका कंपनसेशन होगा, जो भी कुछ होगा, इनफैक्ट आप थर्ड पार्टी या और कोई भी मिस हैपनिंग होती है उसके लिए cars twenty four लायबल रहेगा।
थर्ड पार्टी कवर हो जाएगी। हम्म ठीक है,
तो ये एक one of the main U S Ps है जिसकी वजह से लोग cars twenty four में आते हैं और अपनी कार सेल करते हैं।
ठीक।
इसके अलावा सर जो इंस्टेंट पेमेंट का ऑप्शन है, आज संडे है, आप संडे के दिन आए हैं और आज बैंक बंद होते हैं, लोग कहते हैं कि आप पेमेंट कैसे करेंगे, लेकिन हमारी कंपनी ने बैंक से टाई अप करके I am P S के थ्रू किसी भी टाइम हम आपके अकाउंट में पेमेंट ट्रांसफ़र कर देते हैं।
हम्म हम्म ठीक है, तो आप देखिए
चौथा है सर सिंगल विजिट।
सिंगल जैसे मैं आज आया हूँ तो मुझे प्राइस मिलेगी, प्राइस अगर पसंद आई तो अभी बेच दो।
बस आपके फ्रेंड को आना होगा, जो लीगल फॉर्मेलिटीज़ होंगी उनको कंप्लीट करने के लिए।
हम्म हाँ जिसकी, लेकिन गाड़ी इंस्पेक्शन के लिए कोई भी ला सकता है, जैसे मैं ले आया।
इंस्पेक्शन के लिए सर कोई भी ला सकता है।
सेल के लिए साइन चाहिए।
हाँ, खाली जो हमें रिक्वायरमेंट होती है कार की आरसी, इंश्योरेंस, कार की दोनों कीज़, इनकी रिक्वायरमेंट होती है हमें इंस्पेक्शन के टाइम पे।
अगर बाई चांस किसी की एक की मिस हो गई तो फाइन
सो देखिए, अगर नई मॉडल मेक की कार है तो उस केस में थोड़े से कॉम्प्लिकेशंस रहते हैं, अदरवाइज़ अगर पुरानी कार है तो उसमें ऐसे कोई कॉम्प्लिकेशंस नहीं रहते अगर डुप्लीकेट की मिसिंग है तो।
नहीं रहे। ओके,
और सिंगल विजिट में आप आएंगे, सारे ट्रांसफ़र के डॉक्यूमेंट्स आपसे साइन करा ली जाते हैं और आज के बाद आप चैन की नींद सो सकते हैं घर जाकर, इस कार को भूल जाइए कि बिल्कुल।
सो सकते हैं बेच के। <laughs> मेरी थी। ठीक ठीक।
And last sir best price.
Best price challenge, best price
Market में सर आप कहीं पे भी चेक करा लीजिए, लेकिन इतनी सेफ्टी सिक्योरिटी इन सारी सर्विसेज के साथ आपको कोई भी ये प्राइस नहीं कमिट कर सकता है।
services के साथ। हम्म तो ये आप देखिए। बाकी सर cars twenty four गाड़ियाँ बेचती भी है।
सर ये आ, हमने चालू किया था ऑलमोस्ट छः महीने पहले और इसमें भी हम काफ़ी सक्सेसफुल रहे हैं। आज के टाइम पे काफ़ी हमारे से क्वेरीज आ रही हैं कि जो लोग यूज़ कार परचेस करना चाहते हैं, उसका भी रीज़न ये है कि सर मार्केट में अगर आप डीलर से कार परचेस करेंगे वो कार को बाहर से तो सुंदर बना देते हैं, लेकिन अंदर एक्चुअल में कार में क्या था क्या नहीं था वो नहीं पता लग पाता है।
हम्म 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 मैकेनिक नहीं ठीक
लेकिन cars twenty four वही कार बेचता है जो वो अपने स्टोर्स पे इंस्पेक्शन करता है और उसी रिपोर्ट के साथ वो कार बेचता है।
ठीक। तो अगर पूरा ब्रीफ करें तो cars24 बढ़िया डील है।
सो मेरे ख्याल से बेस्ट डील है आज के टाइम पे मार्केट में।
एक सॉल्यूशन और लेके आते हैं जिनकी गाड़ियाँ अभी स्क्रैप हो चुकी है, पंद्रह साल उनने कवर कर लिए, तो उनके लिए भी सॉल्यूशन दिए जा रहे हैं।
जी जी बिल्कुल सर, स्क्रैप कार भी हम परचेस करते हैं, उसमें प्रॉपर स्क्रैप लेटर और चेसिस प्लेट हम प्रोवाइड करते हैं।
हम्म
और कार हम एज ए स्क्रैप में ख़रीदते हैं, उस केस में हम ओरिजिनल आर सी और कोई भी ट्रांसफ़र के डॉक्यूमेंट साइन नहीं कराते हैं कस्टमर से।
नहीं कर। और प्राइस अगर हम मार्केट से बात करें तो ज़्यादा मिल रहा है या ओके मिल रहा है?
सर अगर मैं प्राइस की बात करता हूँ, depending on the condition of the car होता है वो हम नहीं।
कंडीशन होता है, लेकिन डॉक्यूमेंट्स
देखिए होता क्या है कि सर कुछ कार्स हमारे पास स्क्रैप आती हैं जो कम चली हुई होती है, जिनकी बॉडी नहीं गली हुई है, नहीं कुछ है, तो ऑब्वियसली बात है कि सर उनको बेस्ट प्राइस मिलता है।
बेस्ट प्राइस मिलेगा जी,
जिनकी कार की कंडीशन ख़राब हो चुकी है, कुछ यूजेबल पार्ट्स नहीं है, तो उनमें प्राइस में थोड़ी सी गिरावट आती है।
दिक्कत है। ठीक है, तो सर सर ने सब कुछ ब्रीफ दे दिया डिटेल में। अगर आप भी आएंगे आपको पूरी डिटेल सर देने वाले हैं। सर का good name Nipul ji sir है हमारे साथ।
Nipul Agarwal.
बाकी सर आप प्राइस बताइए फिर क्या प्राइस आई है।
बिल्कुल सर, एक ओ टी पी आया होगा आपके नंबर पे।
आ, फ़ोन सर मेरा बैग में है, मैं आपको देख के बताता हूँ, आप कवर कीजिए।
ओके
तो सर ओ टी पी आया हुआ है जी, ओ टी पी है six nine three six two nine,
जी, okay
मतलब दो हज़ार सत्रह मॉडल है, तेरह हज़ार किलोमीटर चली है।
जी, नो प्रॉब्लम।
मतलब प्राइस में शेयर कर लूँ देर से
सर प्राइवेसी की वजह से वो हमें अलाउड नहीं है। एक्चुअली हम किसी भी कार का प्राइस किसी और कस्टमर के साथ शेयर नहीं कर सकते हैं।
नहीं है, एक रेंज में बता देते हैं वो, ताकि cars24 की पॉलिसी भी मेंटेन रहे।
हाँ श्योर श्योर।
और अगर आप मतलब इतना है कि बढ़िया प्राइस है।
जैसा कि आपने बताया
और आप कितना गैस कर रहे हैं दो हज़ार सत्रह मॉडल तेरह हज़ार किलोमीटर चलिए, आप कमेंट में हमें बताइए कितना आप गैस कर रहे हैं और कितनी एक्सपेक्टेड आई है, मैं आपको बताता हूँ। बताइए सर।
सर, जो आपकी ग्रैंड i ten थी दो हज़ार सत्रह मॉडल
तेरह हज़ार किलोमीटर चलिए sir, Magna variant है सर जी, Magna.
sports variant मैग्ना है वो, sorry oh my mistake, Magna variant, जो उसका हमारे पास फाइनल कोटेशन आई है, जैसा कि आप भी देख पा रहे हैं, वो आई है three lakh thirty five thousand rupees की।
हम्म और ये new car परचेज की गई थी छः लाख की ऑन रोड, ठीक है
बेसिकली सर इसके रीजंस मैं कुछ बता देता हूँ, बाकी डिसीज़न आपका ही रहेगा अल्टीमेटली।
जी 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 जी।
जो कार का प्राइस डिपेंड करता है जिस पे सेकेंडरी मार्केट चलती है, वो कुछ फैक्टर्स रहते हैं, लाइक कि कार का मेक मॉडल कौन सा है,
मेक मॉडल कौन सा है?
Hyundai अगर मैं बात करूँ मारुति के बाद, बिल्कुल
और अभी ये डिसकंटिन्यू हो गई है ये भी आपने, क्योंकि ऑप्शन में उनको सब पता होगा डीलरशिप, क्योंकि अभी नियोस आ गया इसका।
जी, वो वो सारी चीज़ें पता रहती हैं सर, उन्हीं चीज़ों को देख के बेसिकली ये जो सात फैक्टर्स हैं यही समरी है एक तरीके से।
हम्म हम्म ओके,
जैसा कि हुंडई मारुति के बाद सबसे ज़्यादा रीसेल वैल्यू में रहती है।
रीसेल वैल्यू जी।
उसके बाद दो हज़ार सत्रह मॉडल, मतलब कि ऑलमोस्ट हम दो हज़ार उन्नीस के एंड पर हैं, तो ऑलमोस्ट ये कार तीन साल पुरानी हो चुकी है, तो इसके ऊपर प्राइस डिपेंड करता है।
हम्म तीन साल, तीन साल हो गई जी।
दूसरा कि ओडोमीटर, कार कितनी चली है।
हम्म हम्म
अगर एक साल में हम बात करते हैं तो जो कार चलनी चाहिए दस से बारह हज़ार किलोमीटर का चलनी चाहिए, लेकिन जो आपकी कार चली है तेरह हज़ार कम चली है, तो एक पॉजिटिव पॉइंट है और जिसकी वजह से प्राइस अच्छा आया है
ठीक है, कम चलिए, बहुत कम, पॉजिटिव पॉइंट है। और जो अभी सर अभी ये तीन पैंतीस बता रहे हैं, ये एक्चुअल नहीं है क्योंकि cars24 की पॉलिसी है, वो आप ये मत कहिए कि कम बता दिया ज़्यादा बता दिया, लेकिन वो थोड़ा समझा कीजिए। बाकी मैं आपको बता दूंगा, टेंशन की बात नहीं है। बाकी सर बता रहे हैं।
जी। उसके बाद ओनरशिप सीरियल नंबर, जैसे कि आप फर्स्ट ही ओनर हैं, अगर शायद आपने अपने फ्रेंड से लेके अपने नाम पे ट्रांसफ़र करा ली होती कार तो प्राइस डेप्रिशिएट करता, लेकिन फर्स्ट ओनर होने की वजह से प्राइस डिपेंड नहीं करता।
हम्म नहीं वो नहीं किया सर, फर्स्ट हम्म प्राइस नहीं किया।
एक होती है सर रिफर्बिशमेंट कॉस्ट। ये एक हम अपने चैनल पार्टनर्स को आइडिया देते हैं कि अगर जो कार की अभी करंट कंडीशन है, अगर वो उसमें जो भी नेगेटिव चीज़ें हैं उनको सही कराने के लिए उनको अंदाज़न कितना अमाउंट खर्च करना पड़ेगा।
हम्म
एंड लास्ट रहता है कलर सर।
कलर्स, अच्छा
कलर में अगर हम बात करते हैं, ये बहुत मेन फैक्टर प्ले करता है जो कि लोग इग्नोर कर देते हैं।
तो यूनिवर्सल कलर चलेंगे। हाँ
इसमें से जो कलर्स चलते हैं वो वाइट, ग्रे और सिल्वर, ये तीन मेन कलर्स चलते हैं।
ओके ठीक है सर,
इनका रीज़न है कि इन पे डस्ट कम दिखती है, स्क्रैचेस और डेंट कम दिखते हैं।
ऑलराउंडर है मतलब तरीके से।
बिल्कुल। एंड लास्ट सर आता है डिमांड एंड सप्लाई। जैसा कि आपको मालूम है कि ये डिसकंटिन्यू हो चुका है, डिसकंटिन्यू होने के टाइम पे नई कार्स के ऊपर डिस्काउंट।
हम्म लेकिन स्पेयर मिलेंगे, लेकिन अभी नियोस आ गया इसका एडिशन, तो लोग कहेंगे यार पुरानी हो गई वाली।
हाँ बिल्कुल सर जी। तो मैं नहीं समझता सर, मेरे ख्याल से बहुत अच्छा प्राइस आया है।
चलिए
And let's see.
price सही है। बाकी तो दोस्तों आप कमेंट करके बताइए। बाकी मैं अभी मोती नगर दिल्ली में हूँ, अगर आप नियर बाई में हैं तो अपनी कार लेकर यहाँ आइए। और सर कुछ और कहना चाहेंगे? आपने सब कुछ बता दिया cars24 के बारे में, तो वीडियो को एंड करते हैं। प्राइस मैंने सबको बता दिया और इंस्पेक्शन की वीडियो आप देख ही चुके होंगे।
बस सर एक चीज़ और मैं ऐड करना चाहूँगा कि अगर डील डन होती है तो नॉर्मल हमें के वाई सी डॉक्यूमेंट्स चाहिए होते हैं जो रजिस्टर्ड ओनर होते हैं, और पेमेंट उनके अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दी जाती है।
हम्म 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 ठीक है।
सारे डिलीवरी डॉक्यूमेंट्स देके उनको फ्री कर दिया जाता है।
हम्म
एंड उसके बाद उन्हें फिर दोबारा cars24 के लिए सेम कार के विजिट करने के लिए ज़रूरत नहीं पड़ती है।
हम्म
आगे अगर आपको अपना आरसी ट्रांसफ़र स्टेटस कुछ भी चेक करना है वो आप हमारी वेबसाइट पर भी चेक कर सकते हैं खुद ही।
ओके ओके सर, ठीक है सर। दोस्तों ऐसा रहा मेरा कुछ एक्सपीरियंस cars24 के साथ। प्राइस भी अच्छी मिल गई, अच्छा पूरा हॉस्पिटैलिटी मिल गई। अगर आप भी अपनी cars24 में अपनी गाड़ी को बेचना चाहते हैं तो अपनी नियरेस्ट cars24 की शोरूम में जाइए, जहां आपको बेस्ट प्राइस मिल जाएगी आपकी कार की। बाकी अगर आप घर से ही अपनी गाड़ी का इंस्पेक्शन करवाना चाहते हैं, मतलब बुक करवाना चाहते हैं, तो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, cars24 का ऑफिशियल लिंक है, आप उसमें जाइए, बुक कीजिए अपना अपॉइंटमेंट और इंस्पेक्शन के लिए आप नियरेस्ट cars24 के शोरूम में आइए। मेरा एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा रहा है। अभी मैं हूँ मोती नगर दिल्ली में, अगर आप दिल्ली से हैं तो आप यहाँ आइए। बाकी अगर आप ऑल ओवर इंडिया से भी देख रहे हैं तो आप नियरेस्ट cars24 के शोरूम पे जाइए। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। गुड बाय और न्यू ईयर की काफ़ी सारी बधाई है सबको, और सर को भी मेरी तरफ से न्यू ईयर की बधाई है।
आपको भी सर।
मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। गुड बाय, जय हिंद, जय भारत।